दोस्तो गर्मी काफी जादा इंक्रीज हो चुकी है और ऐसे में अगर आपको ठंडक का एहसास चाहिए, आपका बजट भी बहुत टाइट है, तो उस केस में आप ये बजाज के तरफ से आने वाला 36 लीटर की टैंक के पैसिटी वाला कूलर खरीच सकते हैं, और इसे हमने Amazon से पर्चेस किया था जो कि आप देख सकते हैं, 6000 के राउंड आपको ये मिल जाता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक तो आपको मिली जाएगा, आप बाई कर सकते हैं, बट पहले ये वीडियो देखो, समझो कि ये प्रोड़क्ट आपके लिए फिट होता है या फ यहाँ पर से दोस्तो सबसे पहले अन्बॉक्सिंग करेंगे, तो बॉक्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर से आपको बजाज के तरब से ये बॉक्स देखने को मिलता है, 36 लिटर की टागन के पैसिटिक के साथ या राउंड आप देख सकते हैं, जो कि मैं इस वीडियो में आपको अराम से बता दूँगा और जहां तक रही बात कीमत की तो MRP 9999 लिखा हुआ है बट ये प्रोड़क्ट को दोस्तो आप चाहो तो 6000 के राउंड खरीद सकते हैं एमेजॉन से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा और बॉक्स को दोस्तो जैसे ही आप ओपन करते हैं पैकिंग मेरे हिसाब से one of the best है कुछ भी तूटने फूटने का चीज यहाँ पर से आपको देखने को नहीं मिलने वाला है और इसको हम बाहर निकाल करके आपको दिखाते हैं आप देख सकते हैं काफी अच्छे से यह लपेटा हुआ था और यहाँ पर से जो प्लास्टिक के फिल्म लगाया गया है इसको हम अच्छे से निकाल लेते हैं दोस्तों कि हम इसे बाद में भी यूज कर पाएं खेर इसको दोस्तों हम हटा करके आपको सब चीज दिखाते हैं तो फ्रेंट से देख सकते हैं आप लुक काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग आपको देखने को मिलता है नीचे आपको फोर विल्स देखने को मिलते हैं और जब भी आप इसके अंदर वाटर डाल देते हो दोस्तों तो यहाँ पर से आपको लो टू हाई का पूरा एक डीटेलिंग देखने को मिल जाती है फैन में आपको यहाँ पर से तीन मोड दिये गए हैं एक सबसे हाई है, देन मेडियम है और देन लो है मैं आपको थोड़ी दिर में इसका पूरा एकदम साउन का क्वालिटी भी टेस्ट करा देता हूँ और बाकी स्विंग पंप का भी आप्शन आपको मिलता है एक बार आप रोटेट करते हैं तो अंदर का जो आपका स्विंग ओप्सन है, वो अन हो जाता है दूसरे मोड में दोस्तों, आपका स्विंग प्लस वाटर उन होता है और तीसरे मोड में केवल वाटर आता है वो भी मैं आपको बताऊंगा वैसे आप इस तरफ से देख सकते हैं यहाँ पर से दोस्तो आपको मिलता है यह honeycomb की padding साथी साथ यहाँ पर से आप देख सकते है वायर देखने को मिलता है इसकी quality बहुत जादा अच्छी है जो कि देख सकते हैं लेंथ भी काफी जादा है पीछ पानी को आराम से यहाँ पर से इंसर्ट कर सकते हैं जादा पानी हो जाने पर overflow का भी option दिया गया है और पीछे के तरफ से भी दोस्तो आपको hexagonal padding देखने को मिलती है और इसको open करने के लिए यहाँ पर से दो nobs भी दिये गए हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ open करके त अगर आप वोड़ोल से compare करते हैं तो फैर अंदर के तरब से जो fan है वो यहां पर से iron का नहीं है जो कि आप देख सकते हैं पूरा यहाँ पर से reading और जो भी इसके RPM है वो सब यहाँ पर mention किये गए हैं दोस्तों मैं यहाँ पर से लिख के आपको दिखा दूँगा और नीचे के तरब से एक और motor है दोस्तों जो कि पानी नीचे से उपर ले जाता है और तीनों honeycomb padding में यहाँ पर से नीचे के तरब से वो डालता है तब जाकर कि आपको सब तरब से ठंड़क का हैसास होता है जैसे ही आप इसका fan on करते हैं अब चलो fan की भी testing हम कर लेते हैं दो तो आवाज का आपको idea तो हो गया होगा और जहां तक रही बात दोस्तों swing option की तो जैसे आप first बार on करते हैं तो यह इसका अंदर का swing option है वो on हो जाता है अगर आप इसे second time on करते हैं इसके wheel को rotate करके तो swing के साथ साथ आपका जो पानी है वो नीचे से उपर के तरब आएगा उसके अंदर यहाँ पर साएगा ताकि आपका ज़ादा ठंड़क का हैसास हो और तीसरे mode पे दोस्तों केवल पानी आता है वो swing होना बंद हो जाता है तो एक direction में आप चाहो तो आनंद उठा सकते हैं ठंडे हवा का और अगर आपको मैं थोड़ा सा और एक बार इसका जलक तो आप देख सकते हैं लुक वाइज यह काफी aesthetically designed है जिस तरीके का white color blue knobs and जो कहीं-कही detailing आपको दिखती है gray color की वो आपके रूम का लुक को बहुत जादा इन्हांस करता है तो इस product के regarding मैंने आपको सारी जानका रही देदी आप देखो मैं अगर आपको short में conclude करके बताओ तो जो hexagonal padding आपको मिलती है तीनो direction में उसकी वज़े से जब भी आपका हवा अंदर जाता है और बाहर के तरब जब निकलता है तो ठंडक का ज़ादा एहसास होपाता है इवेन यहाँ पर से blower नहीं है fan दिया गया है तो blower में होता है क्या है वो आपका बहुत ज़ादा आ family भी है आप रात के समय सोना चाहते हैं अच्छे से तो आराम से आप इसका यूज कर सकते हैं पानी आप कितना चलेगा वो आपके उपर depend करेगा कि कितना आप यूज करते हैं and मुझे नहीं लगता है कि आपको बर्फ ये सब या ठंडा पानी डालना चाहिए क्योंकि अगर आपको फ्रेंट से भी दिखाया था white, blue and gray color का combination कुछ-कुछ detailing के साथ आपको मिलता है वो इसके look को काफी जाधा enhance करता है और living room हो गया या dining room हो गया इवन अगर आपका bedroom भी है तो वहाँ पर ये काफी aesthetic लगेगा तो ये चीज भी बहुत matter करता है मैं समझता हूँ क्योंकि आज के date में लोग room को बहुत अच्छे से decorate करना चाते तो ये चीज आपका room को बहुत अच्छा खुपसूर्ती दे पाएगा इवन वील लगा हुआ है तो आप इसको आराम से इधर से उधर ले जा सकते एक room से दूसरे room पे बड़ एक चीज का धियान रखना अगर कोई को रिकमेंड कर सकता हूं और मेरा पास्ट एक्सपिरियेंस बजाज के cooler से बहुत अच्छा रहा है मैंने दो तिन साल पहले इसी का दूसरा model का unboxing review किया था वह आज भी चल रहा है और कोई भी changes मुझे करना नहीं पड़ा बस वही है कि समय समय में 6-7 दिनों में ये जो पानी आप face करके इसको on कर देना सारा जब अंदर का जो smell होता है वो निकल जाएगा तब फिर आप room में use करना हाला कि मैं तो start कर दी हूँ अभी से use करना बट फिर भी अगर आपको थोड़े irritation होती है तो वो मेरे तरब से एक suggested चीज था जो कि आप follow कर सकते है और अगर आप इसे buy करना चाहते हैं तो Amazon का best buy link हम आपको दे देंगे description box में आप चाहो तो check out कर सकते हैं हमने भी Amazon से इस product को order करके मंगवाया था and काफी अच्छे packing के साथ ये मुझे मिला था तो आप भी चाहो तो देख सकते हैं and कुछ और भी alternate models अगर आपका budget थोड़ा high होगा तो उनके भी links म जो भी मैंने buy किया वही मैंने आपके साथ share किया बाकी अगर आपके मन में कोई question रहे गया होगा तो comment करके हमसे आप पूछ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा like share and subscribe करके जाना so thanks a lot for watching थाल